साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग अगस्त 2022 मंथ के सुर्खियों में रहे प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे और इसी प्रकार से आगे के वीडियो में हम लोग अलग-अलग मंथ में जो कुछ प्रमुख व्यक्तित्व होंगे, जो विभिन्न वजह से चर्चा में होंगे, उनके बारे में चर्चा करेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और ये जो कंटेंट लिया गया है, ये विजन आईएएस कोचिंग संस्था की जो मंथली मैगजीन आती है, वहाँ से ये कंटेंट लिया गया है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लचित बोरफुकन के बारे में। तो देखिए, चर्चा में इसलिए थे क्योंकि असम के मुख्यमंत्री ने सभी राज्यों से स्कूली पाठ्यपुस्तकों में लचित बोरफुकन पर अध्याय शामिल करने का आग्रह किया है। लचित बोरफुकन के बारे में बात करें तो ये सत्रहवीं शताब्दी के दौरान अहोम वंश, अहोम वंश का, का क्षेत्र कहाँ पर था? असम में था। तो अहोम वंश के एक सेनापति थे, वे ब्रह्मपुत्र नदी पर हुई सराय घाट की लड़ाई के लिए विख्यात रहे। देखिए, सराय घाट की लड़ाई ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे 1671 में कब होती है? 1671 में होती है, मुगलों और अहोम वंश के मध्य में। ठीक है, तो इन्होंने मुगलों को पराजित किया था। लचित को राजा चक्रध्वज सिंह द्वारा, जो अहोम वंश के राजा थे, राजा चक्रध्वज सिंह द्वारा बोरफुकन के रूप में नियुक्त किया गया था। बोरफुकन क्या है? एक प्रकार से प-, एक पद होता है। ठीक है, बोरफुकन कार्यकारी और न्यायिक दोनों शक्तियों से संपन्न पदवी थी। ध्यान रखिएगा, ये पूछा जाता है बोरफुकन किस प्रकार की पदवी थी, तो ये कार्यकारी और न्यायिक दोनों प्रकार, दोनों शक्तियों से संपन्न पदवी रही है। आगे चलते हैं, अगले तो अगले व्यक्तित्व को देखते हैं, दुर्गादास राठौड़। दुर्गादास राठौड़ के बारे में बात करें तो हाल ही में रक्षा मंत्री ने, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने दुर्गादास राठौड़ की प्रतिमा का जो है राजस्थान के जोधपुर में अनावरण किया। इन्हें वीर दुर्गादास राठौड़ के नाम से भी जाना जाता है। ये मारवाड़ जो कि जोधपुर में है, तो मारवाड़ के महाराजा जसवंत सिंह के प्रमुख एक तरीके से दरबारी थे, दरबार में काम करने वाले व्यक्ति थे, व्यक्ति थे। इन्होंने सत्रहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में मुगल शासक औरंगजेब से जसवंत सिंह के शिशु राजकुमार अजीत सिंह की रक्षा की थी। इन्होंने 1707 में औरंगजेब की मृत्यु के बाद जोधपुर से मुगलों को निकालकर मारवाड़ पर राठौड़ वंश के शासन को पुनर्स्थापित किया था। इसके अतिरिक्त इन्होंने उत्तराधिकार के युद्ध में औरंगजेब के पुत्र अकबर का भी साथ दिया था। इन्हें मा-, मारवाड़ पर राठौड़ वंश के शासन को अकेले ही संरक्षित रखने का श्रेय इन्हें दिया जाता है। आगे चलते हैं, अगले व्यक्तित्व हैं अरविंद, अरविंदो घोष। देखिए, 15 अगस्त 2022 को, 15 अगस्त 2022 को आध्यात्मिक नेता श्री अरविंदो घोष की 150वीं कौन सी जयंती, प्रश्न पूछा जाता है कौन सी जयंती, 150वीं जयंती के रूप में चिन्हित किया गया। अरविंदो घोष के बारे में बात करें तो वह अनुशीलन, अनुशीलन समिति के साथ राष्ट्रवादी राजनीति और बंगाल में क्रांतिकारी आंदोलन में शामिल थे। वह कलकत्ता में जो नेशनल कॉलेज था, नेशनल कॉलेज की स्थापना कब होती? 1906 में। तो नेशनल कॉलेज के प्रथम प्रधानाचार्य नियुक्त किए गए थे। यहाँ उन्होंने भारतीय युवाओं को राष्ट्रीय शिक्षा देना आरंभ किया था। मई 1908 में उन्हें अलीपुर बम षड्यंत्र केस में गिरफ्तार किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, अलीपुर बम षड्यंत्र केस कब का है? उन्नीस मई उन्नीस सौ आठ का, मई 1908 का।
उनकी एकात्म उनकी एकात्म योग प्रणाली की अवधारणा का वर्णन उनकी पुस्तक the philo the synthesis of yoga और द लाइफ डिवाइन में किया गया है। ठीक है, इसके अतिरिक्त उन्होंने वर्ष 1926 में पुडुचेरी में श्री अरविंदो आश्रम की स्थापना की। तो ध्यान रखिएगा, अरविंदो आश्रम की स्थापना कब की गई? 1926 में पुडुचेरी में। आगे चलते हैं, अगले व्यक्तित्व हैं पिंगली वेंकैया। पिंगली वेंकैया भारत के राष्ट्रीय ध्वज के शिल्पकार पिंगली वेंकैया को राष्ट्र ने श्रद्धांजलि अर्पित की। इनका जन्म आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले में हुआ था और वह एक स्वतंत्रता सेनानी और एक गांधीवादी व्यक्ति थे। उन्होंने वर्ष 1921 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक के लिए एक नया ध्वज तैयार किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने इसे वर्ष 2000 सॉरी इसे वर्ष 1931 में 1931 में आधिकारिक तौर पर अपनाया था। इसने मतलब ये जो राष्ट्रीय, ये जो ध्वज था, इसने उस सांचे के रूप में कार्य किया जिस पर वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज विकसित हुआ। जो हम वर्तमान में राष्ट्रीय ध्वज देख रहे हैं, वो जो पिंगली वेंकैया ने निर्मित किया था, उसी का जो है एक प्रकार से अपग्रेडेड वर्जन है। तो यहाँ और एक चीज देखिएगा, इन्हें a nation flag for India नामक एक इन्होंने एक पुस्तक भी लिखी थी। ठीक है, इन्होंने जो है a nation sorry a national flag for India नामक एक पुस्तक भी इन्होंने लिखी रही लिखी थी। आगे चलते हैं, अगले व्यक्तित्व हैं पांडुरंग सदाशिव खानखोजे। लोकसभा अध्यक्ष मैक्सिको में मैक्सिको में पांडुरंग खानखोजे की प्रतिमा का अनावरण करेंगे। इनका जन्म महाराष्ट्र के वर्धा में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? महाराष्ट्र के वर्धा में हुआ था। ये गदर पार्टी के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। गदर पार्टी की स्थापना वर्ष 1913 में कैलिफोर्निया सैन फ्रांसिस्को में की गई थी। विदेशों में रहने वाले भारतीयों ने स्थापित किया था। इसका उद्देश्य भारत में अंग्रेजों के खिलाफ एक क्रांतिकारी संघर्ष का नेतृत्व करना था। नेशनल स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर जो कि मैक्सिको में है, मैक्सिको के नेशनल स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में प्रोफेसर के रूप में वह मैक्सिको में हरित क्रांति लाने के प्रयासों का हिस्सा थे। उन्होंने सूखे और रोग प्रतिरोधी किस्मों पर जोर देने के साथ उच्च उपज वाली मक्का व गेहूं की नई किस्मों की खेती का अध्ययन शुरू किया। अपने प्रयासों से उन्होंने मैक्सिको में कृषि को उसकी संकटपूर्ण स्थिति से बाहर निकाला। इसके लिए उन्होंने मक्का व कॉर्न की अधिक उपज देने वाली किस्मों का विकास किया तथा अपने शोध के माध्यम से लगातार योगदान दिया। आगे बात करते हैं अन्ना मणि के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, गूगल डूडल ने भारतीय भौतिक विज्ञानी और मौसम विज्ञानी अन्ना मणि को श्रद्धांजलि अर्पित की। इनका जन्म केरल में हुआ था। इन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी कॉलेज और इंपीरियल कॉलेज लंदन से पढ़ाई की थी। इन्हें वेदर वुमन के रूप में वेदर वुमन के रूप में भी जाना जाता है या मौसम महिला के रूप में हिंदी में कहें तो कह सकते हैं जाना जाता है। तो यदि पूछा जाए कि वेदर वुमेन के रूप में किसे जाना जाता है तो अन्ना मणि को। इन्होंने मौसम संबंधी उपकरणों में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। साथ ही उन्होंने सौर विकिरण, वायुमंडलीय ओजोन और पवन ऊर्जा मापन पर शोध किया था तथा पत्र प्रकाशित किए थे। वह अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संघ, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी, अमेरिकी मौसम विज्ञान सोसाइटी आदि सहित अनेक संगठनों की सदस्य थीं। वह वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के उप महानिदेशक के रूप में सेवानिवृत्त हुई थीं। ठीक है, और इन्होंने लैंगिक भेदभाव का सक्रिय रूप से विरोध भी किया था। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।